नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप कुमार प्रमाणिक आज बताने जा रहे हैं ऐसे ही कुछ नियम जो आपको गंगा स्नान के दौरान नहीं करना चाहिए। ऐसे तो कहा जाता है कि बहुत सारे लोग अस्थियों का विसर्जन करने गंगा नदी में जाते हैं और ये गलतियां कर बैठते हैं और उसी गलतियां के वजह से मरे हुए आदमी को उन्हें मोक्ष की प्राप्ति नहीं हो पाती है, जिसके कारण घर में कभी तरह तरह की आवाजें आने लगती है। घर के सदस्यों को डरावना सपना दिखाई देने लगता है। तो अगर आप भी ऐसी गलती करते हैं तो गंगा मैया आपसे नाराज हो जाती है और कुछ फायदा नहीं होता है। चाहे कितनी भी बार डुबकी लगा लो, सिर्फ शरीर ही साफ होता है, अंतर आत्मा से साफ नहीं होता है। तो चलते हैं वीडियो की ओर, जानते हैं कि वो कौन सा काम है जो गंगा में नहाते वक्त नहीं करना चाहिए। गंगा में स्नान करते समय ये सात काम भूल से भी न करें। नंबर एक, गंगा नदी में स्नान करने के दौरान आपको एक या दो बार नहीं बल्कि तीन बार या उससे अधिक बार की डुबकी जरूर लगानी चाहिए, तभी आपकी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। नंबर दो, आप जब भी गंगा नदी में स्नान करें तो अपने पुराने वस्त्रों को वही त्याग करें, क्योंकि पुराने वस्त्रों में नकारात्मक शक्तियों का वास होता है। हमेशा कोशिश करें कि नए वस्त्रों की धारण करें। नंबर तीन, कभी भी गंगा नदी में स्नान करने के दौरान अपने संपूर्ण वस्त्रों को नहीं उतारना चाहिए, इससे गंगा माता को अवहेलना करना माना गया है। नंबर चार, गंगा स्नान करने के बाद आप ईश्वर से अपने जीवन में किया गया पाप और गलतियां के लिए अवश्य क्षमा मांगे, तभी आपको ईश्वर का आशीर्वाद प्राप्त होता है। और गंगा स्नान के दौरान अपने शरीर में अगर दाद, खाज, खुजली या किसी भी तरह के बीमारी हो तो गंगा माता का ध्यान कर उस मिट्टी का लेप लगा ले, फिर दो मिनट तक आराम से रगड़े। एक सप्ताह के अंदर ठीक हो जाता है। थोड़ा सा गंगा जल स्नान करने के बाद गंगा स्नान वाले दिन भगवान शिव का रुद्राभिषेक करने से आपके जीवन के सारे संकट दूर हो जाते हैं। नंबर पाँच, गंगा नदी में स्नान करने के बाद आपको जरूरतमंद व्यक्ति को जूते, चप्पल, कपड़े और छतरी इत्यादि का दान देने से लक्ष्मी विशेष आशीर्वाद प्राप्त होता है। जिन लोगों के विवाह में किसी प्रकार की रुकावट आ रही है, उन्हें गंगा नदी में मिट्टी का घड़ा में धूप घास और एक सफेद कलर का धागा लगाकर बहा देना चाहिए। ऐसा करने से आपकी विवाह में आए सारी अड़चन दूर हो जाती है। नंबर छः, लोग गंगा में स्नान इसलिए करते हैं कि उन्हें सभी पापों से मुक्ति मिल जाए, लेकिन पापों से मुक्ति तो मिल जाती है, लेकिन फिर से पाप के राह में चलने लगते हैं। ऐसे लोगों को भगवान शिव ने अकाल मृत्यु का दंड देते हैं, जिसमें माता गंगा भी कुछ नहीं कर सकती है और पापी लोगों की मृत्यु के उपरांत मोक्ष की प्राप्ति नहीं होती है। उस आदमी को मोक्ष की प्राप्ति तब होती है जब उसके आस्थियां को गंगा में बहाया जाता है।
नंबर सात, कभी भी ब्रश या दतुवन करने के उपरांत गंगा नदी में नहीं थूकना चाहिए। ऐसा करने से शिव जी को चोट पहुंचता है। नंबर आठ, बहुत सारे लोग नहाते समय मल लघु शंका नदी के अंदर ही कर देते हैं। ऐसे लोग कभी भी आसानी से नहीं मरते हैं। भगवान उन्हें मरने से पहले बहुत दिनों तक तड़पाते हैं और अभी भी बहुत सारे लोग भोग कर रहे हैं। बेड में मल का त्याग कर रहे हैं, पेशाब भी उसी बेड में करते हैं और खाना भी उसी में खाते हैं। उन लोग कभी न कभी नदी में नहाते वक्त पेशाब या मल का त्याग किया है, जिस कारण से आज उन्हें ये तकलीफें आ रही है। आशा करता हूं दोस्तों हमें अपना प्यार और आशीर्वाद देने के लिए एक सब्सक्राइब और एक लाइक जरूर करें और वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को जरूर शेयर करें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नई सुबह नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।